जिस स्थान है नारी के माथे पर बिंदी का, वही स्थान है भाषाओं में हिंदी का। चर्चा कार्यक्रम में आप सभी का हम स्वागत करते हैं प्यारे दर्शकगण। आज का हमारा विषय है विश्व हिंदी दिवस 2021, World Hindi Day 2021। वैसे विश्व की प्रमुख भाषाओं में से एक है हिंदी। इस भाषा में कई तत्सम और तद्भव के शब्द भी है और अन्य भाषाओं के शब्द भी आ गए हैं। और कई विशेषज्ञों का मानना है कि यह भाषा जो है हिंदी भाषा विश्व की तीसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है। वैश्विक स्तर पर इस भाषा की गति कैसी है, इससे जुड़ी चुनौतियां कैसी है, संभावनाएं कैसी है, इन सब के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। हमारे स्टूडियो में आए हैं श्रीमती सुनीता पाहु-, पाहुजा जी, आप द्वितीय सचिव हिंदी एवं संस्कृति भारतीय उच्चायोग मॉरिशस से आए हैं।
नमस्कार, नमस्ते।
नमस्ते। और साथ ही साथ गुलशन सुखलाल जी, आप senior lecturer head of language resource centre MGIC। नमस्ते।
नमस्ते।
हिंदी के इस मंच पर दोनों का खास स्वागत है। सबसे पहला प्रश्न गुलशन जी आपसे, विश्व हिंदी दिवस आपके लिए क्या महत्व रखता है?
प्रश्न आपका बहुत रोचक है रितेश जी। उत्तर उतना रोचक बनाने की कोशिश करूंगा कि मुझे हमेशा ये कहने में अच्छा लगता है कि जब हम विश्व हिंदी की बात करते हैं तो मॉरिशस उसका अग्रदूत है, उसका टॉर्च बेयरर है। विश्व भाषा हिंदी या विश्व हिंदी दिवस की बात जब हम करते हैं तो मतलब हम लोग एक विश्व भाषा के रूप में हिंदी का समारोह मना रहे हैं। और मेरे लिए उसमें महत्व की बात, मेरे लिए जो उसमें ख़ास बात विशेष रूप से इसलिए होती है क्योंकि हिंदी को विश्व भाषा बनाने में आज से 200 साल पहले के प्रवासियों का बहुत बड़ा योगदान है। आज उससे बड़ी संख्या में लोग बहुत सारे देशों में भारत से काम करने जा रहे हैं, लेकिन हिंदी को सबसे पहले विश्व भाषा बनाया हमारे पूर्वजों ने। और हम एक मॉरिशस के हिंदी सेवक होने के नाते हमारे लिए यह अच्छा लगता है कि हमारे पूर्वजों द्वारा जो जो एक छोटी सी प्रक्रिया शुरू हुई थी अनजाने में, उन्होंने जानबूझकर नहीं की थी, उस प्रक्रिया का ये फल है कि आज दुनिया के इतने सारे देशों में ये भाषा है, इतने सारे लोग पढ़ लिख रहे हैं और इतना बड़ा हो गया है ये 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 दिवस और इतनी बड़ी हो गई है ये भाषा कि विश्व हिंदी दिवस की घोषणा हुई कि संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी को पहुंचाने की चर्चा शुरू हुई। लंबी प्रक्रिया है, समय लगेगा। विश्व हिंदी सचिवालय जैसी संस्था है, तो मेरे लिए मॉरिशस का होने के नाते विश्व हिंदी दिवस एक विशेष मायने रखता है। लगता है कि पूर्वजों ने जो सपना देखा भी नहीं था वो पूरा हो रहा है।
खास तौर पे विश्व हिंदी दिवस के अवसर पर आप अपने पूर्वजों को याद करते हैं, कह सकते हैं?
<clears throat> याद करते, काम तो भविष्य के लिए करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनकी स्मृति रहती है ज़रूर।
बहुत ही अच्छा। और आपको याद दिला देते हैं कि हर साल, हर वर्ष 10 जनवरी को हम विश्व हिंदी दिवस मनाते हैं। सुनीता जी, आपके लिए विश्व हिंदी दिवस क्या मायने रखता है?
जब हम विश्व हिंदी दिवस की बात करते हैं तो उसमें हिंदी प्रमुख है, क्योंकि हिंदी के लिए हम यह आयोजित करते हैं और पूरे विश्व में आयोजित करते हैं। अब हिंदी को लें तो सभी जानते हैं कि हिंदी भारत की राजभाषा है, जनभाषा भी है, संपर्क भाषा भी है। लेकिन उससे बड़ी बात ये कि हिंदी जो है भाषा से आगे बढ़कर भी कुछ है। वो एक समष्टि है, वो बहुत सारी भारत की जो बहुत सारी संस्कृतियां हैं, भारत की संस्कृतियां भी बहुत हैं, भाषाएं भी बहुत हैं और धर्म भी बहुत हैं, तो उन सबको अपने साथ समेट कर चलती है हिंदी। तो हिंदी का जो स्वरूप है वो बहुत व्यापक है, एक भाषा से आगे बढ़कर है। और हम जैसा कि अभी गुलशन जी ने बोला कि हम सबका प्रयास है कि हम उसे संयुक्त राष्ट्र की भाषा बनाएं, तो उस दिशा में एक प्रयास है ये, ताकि पूरे विश्व में हिंदी के प्रति जो अनुराग है वो और बढ़े, उसका प्रचार प्रसार करना है। ये इस दायित्व को सभी जानें, सभी समझें, सभी इसके प्रति जागरूक हों। तो इसी उद्देश्य से अब 10 जनवरी जब आता है तो इसे विश्व हिंदी दिवस के रूप में जो मनाने का दायित्व है वो सभी दूतावासों को भी सौंपा गया, ताकि विश्व में जिन देशों में भी भारत के दूतावास हैं वो इनमें कार्यक्रम करें और सबको इस ओर सजग बनाएं और सबको प्रेरित करें कि हिंदी में काम किया जाए, बोला जाए, लिखा जाए और उसमें साहित्य सृजन भी किया जाए। तो उद्देश्य तो यही है कि भारत की भाषा के साथ भारत भारत की संस्कृति का भी प्रचार प्रसार हो और लोग और नज़दीक आएँ, उसे और ज़्यादा अपनाएं।
हिंदी भाषा जो है वो भारतीय भाषा होने के साथ साथ विश्व की भाषा बन गई है, वैश्विक भाषा बन गई है, हमारी और आपकी भाषा बन गई है। और कई विशेषज्ञों का मानना है कि यह विश्व की तीसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है। मैम, आपसे एक प्रश्न यहाँ पे पूछना चाहूँगा। कई वेबसाइट्स में देखते हैं कि विश्व की अधिक सब तीसरी सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है, आपका क्या राय है?
जब आप बात करते हैं हिंदी के स्थान की कि वो किस स्थान पर उसे माने बोलने वालों की संख्या को देखते हुए, तो उससे पहले हमें समझना होगा कि हिंदी का स्वरूप क्या है, हिंदी की परिभाषा क्या है, आप किस किसे हिंदी मानते हैं, उसका क्षेत्र क्या है? तो उस दृष्टि से जब आप देखेंगे तो हिंदी में कितनी सारी उपभाषाएं हैं, उनको आप हिंदी से अलग नहीं कर सकते। ब्रज भाषा है, अवधी है, मैथिली है, भोजपुरी है, ये सब भाषाएं हिंदी के साथ हैं, हिंदी का हिस्सा हैं। तो जब आप हिंदी कहते हैं उसमें शब्द लेती है हिंदी भाषा जो है बहुत ही उदारशीला है और संस्कृत से भी शब्द लेती है, अरबी फ़ारसी से भी लेती है और अब तो वैश्वीकरण के चलते अंग्रेज़ी से भी बहुत सारे शब्द अपना लिए हैं। तो बहुत व्यापक उसका क्षेत्र हो गया है, शब्द भी बहुत से अलग अलग भाषाओं से लेने लगी है। तो उस दृष्टि से जब हम देखते हैं कि हम हिंदी में जब संस्कृत के शब्दों का अलग अधिक प्रयोग करते हैं तो वहाँ वो संस्कृतनिष्ठ हिंदी हो जाती है। लेकिन जब अरबी फ़ारसी के शब्दों का प्रयोग करते हैं तो वो उर्दू की शैली हो जाती है। उर्दू को आप एक अलग भाषा नहीं कह सकते, एक शैली हो जाती है वो हिंदी की। तो उस समय अगर आप उर्दू को अलग करते हैं हिंदी से, कहीं ऐसा प्रयास करते हैं जो लोग, जो भाषा वैज्ञानिक हैं, वो अगर उर्दू को अलग मानते हैं तब आपकी भाषा जो है वो तीसरे स्थान पर आ जाती है।
हम्म।
कई लोग भोजपुरी को भी अलग करते हैं हिंदी से, तो उस स्थिति में तो हिंदी चौथे स्तर पर आ जाएगी, स्थान पर आ जाएगी। और इस तरह आप क्या मैथिली को, ब्रज को, अवधी को क्या आप हिंदी से अलग कर सकते हैं? जब हम हिंदी साहित्य बोलते हैं तो उसमें हम विद्यापति जी को भी पढ़ते हैं, मीरा को, तुलसी को, सूर को, इससे भी आगे बढ़ें तो सूफी कवियों को पढ़ते हैं। भारत के एक कोने से दूसरे कोने तक, चाहे आप कश्मीर से कन्याकुमारी तक जाएं, चाहे कामाख्या से कच्छ तक जाएं, भारत के हर हिस्से के लोग यूँ तो अलग अलग बोलियां, अलग अलग भाषाएं बोलते हैं, लेकिन जब उन्हें एक दूस एक दूसरे से संपर्क करना होता है, वहाँ उनके लिए हिंदी संपर्क भाषा का काम करती है। हिंदी ही ऐसी भाषा है जो सबको जोड़ के चलती है। भारत के भीतर तो जोड़ती ही है, जब भारत से बाहर की बात करें, जैसे अभी गुलशन जी ने बोला कि पूर्वज जो भारत से बाहर गए और उन्होंने हिंदी को बना के रखा, बचा के रखा, तो इन सब देशों में जो भारतीय बसे हुए हैं, जो प्रवासी भारतीय हैं, वो जब एक दूसरे से मिलते हैं तो वो अपनी क्षेत्रीय भाषा नहीं बोलते हैं और बोलेंगे भी तो समझ नहीं पाएंगे। तो इसलिए वहाँ पर भी हिंदी सबको जोड़ती है, तो देश के अंदर भी एक दूसरे को जोड़ती है। देश के बाहर जितने ना सिर्फ भारतीय बल्कि भारत से प्रेम करने वाले जितने लोग हैं, सबको जोड़ने वाली संपर्क भाषा है और इतने स्तरों पर बोली जाती है। और कुछ हमारे पड़ोसी देश ले लीजिए, भूटान है, नेपाल है, पाकिस्तान में भी हिंदी बोली समझी जाती है, तो उन सबको जोड़ेंगे तो हिंदी बहुत आसानी से दूसरे स्थान पर आप मान सकते हैं।
आपने बहुत ही अच्छा कहा क्योंकि हिंदी संपर्क की भाषा है, क्योंकि यहाँ पे गुलशन जी बहुत सारे बांग्लादेश से आए हुए कर्मचारी हैं, काम करते हैं, उन लोगों की अलग भाषा है और हमारी यहाँ पे अलग भाषा है, लेकिन जब संपर्क की बात आती है तो हिंदी का प्रयोग करते हैं।
यह आपने बहुत अच्छा नोट किया रितेश जी। मैं अपने दोस्त दोस्तों से हमेशा कहता हूँ कि अगर आप दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट जाएँ तो वहाँ की संपर्क भाषाएँ दो है, एक तो अंग्रेज़ी होती है जो कुछ लोग बोलते हैं और वहाँ के जितने कर्मचारी हैं उनके बीच की संपर्क भाषा हिंदी है। तो एक तरह से हिंदी अभी की परिस्थितियों में न केवल भारत की संपर्क भाषा बन रही है बल्कि पूरे के पूरे साउथ ईस्ट एशिया के एक तरह से अगर श्रीलंका के, बांग्लादेश के, नेपाल के और भारत के लोग एक जगह पे साथ काम करते हैं तो संपर्क भाषा अपने आप हिंदी हो जाती है। ये बात तो अब तो तय है कि अगर तमिल, तेलुगु, मराठी आदि बोलने वाले, हिंदी बोलने वाले सभी साथ में हो तो वो लोग आपस में हिंदी बोलेंगे ही बोलेंगे। लेकिन अब यहाँ तक कि बांग्लादेश, नेपाल आदि के लोग भी, अफगानिस्तान तक के लोग अगर साथ काम कर रहे हो, पाकिस्तान के लोग साथ काम कर रहे हो, इन सब की संपर्क भाषा हिंदी हो जाती है। तो संख्याओं में पढ़ना अभी हमारा उद्देश्य नहीं होना चाहिए क्योंकि दुनिया जिस गति से बदल रही है संख्याओं का कोई भरोसा है नहीं कौन सी चीज़ कहाँ जाएगी। लेकिन भाषा का महत्व संख्या से नहीं भी नहीं नापना चाहिए पूरी की पूरी तरह, उससे परे उस भाषा का क्या महत्व है ये भी देखना चाहिए और इस दिशा में मेरे ख्याल से हिंदी बहुत ही ऊंचे स्थान पर आती है।
आज की तारीख के बारे में आप बात कर रहे हैं, तो जब आज की तारीख के बारे में बात करते हैं तो नौजवानों को हम याद करते हैं। तो नौजवानों के स्तर पर जहाँ पे वे लोग मल्टीमीडिया का प्लेटफॉर्म प्रयो-, अ, उसका प्रयोग करते हैं, तो वहाँ पे अ, हिंदी को प्रसिद्धि मिल रही है और किस तरह से मिल रही है? गुलशन जी, आप नौजवानों के साथ काम करते हैं।
हाँ हाँ, भाषा जीवित होती है, ऑर्गेनिक कहते हैं भाषा को, और उसको अगर हम लोग अगली पीढ़ी तक नहीं पहुँचाएँ तो वो उतनी ही मृत होती है जितना आपने किसी चीज़ को लेकर अचार डाल दिया हो। तो भाषा को आगे बढ़ने के लिए उसका नौजवानों के साथ जुड़ा रहना ज़रूरी है। हमारी या हमसे पहले वाली पीढ़ी के कुछ लोग इस बात पर सहमत असहमत हो सकते हैं कि उन तक कौन सी भाषा पहुंचानी जानी चाहिए, लेकिन अंततः आप देखेंगे कि आज का नौजवान एक एक स्वतंत्र कंज्यूमर है। वो आपकी बताई हुई चीज़ ना खरीदेगा, ना खाएगा, ना कुछ करेगा। वो अपनी पसंद से, उसकी अपनी पसंद होती है, अपना मन होता है, अपना मूड होता है, उसके हिसाब से भाषा के तत्व आदि चुनती है। और ये ये देखकर बहुत खुशी होती है, कुछ लोग असहमत होंगे कि नौजवान हिंदी को अपना रहे हैं। वो हिंदी अलग है, उसका टोन। अब अभी इन्होंने हिंदी की जिन शैलियों की बात की, मुझे लगता है आज हिंदी सिनेमा आज से पंद्रह साल पहले मुंबईया हिंदी लेकर आया, आया था। आज हिंदी सिनेमा के गाने, बादशाह, आपके यो यो हनी सिंह जैसे लोग हिंदी की एक नई शैली लेकर आ रहे हैं जो पंजाबी हिंदी है। एक गाने में दो शब्द हिंदी के मिलेंगे और दस पंजाबी के हैं, लेकिन वो गाना हिंदी फिल्म का गाना होगा। आपके हमारे नौजवान हिंदी को चुन रहे हैं अपनी पसंद से, अपनी रुचि के अनुसार एक ज़्यादा मॉडर्न हिंदी को चुन रहे हैं, उनका चुनाव है, लेकिन हाँ चुन ज़रूर रहे हैं। दूसरी जो आपने मल्टीमीडिया आदि की बात की, जो इससे पहले हम लोग गतिशीलता की बात कर रहे थे, ये जो समुदाय सौ सौ से ज़्यादा वर्षों तक एक देश में बंधे हुए थे, ना वो बा-, बाहर जा रहे थे, ना उनकी भाषा बाहर जा रही थी। आज उस समुदाय का एक बहुत बड़ा हिस्सा बाहर जाने लगा है, लेकिन उसके साथ-साथ जो समु-, समुदाय का जो हिस्सा देश से बाहर नहीं भी जा रहा है, मल्टीमीडिया और अन्य टूल, सोशल मीडिया आदि के माध्यम से उसकी भाषा बाहर जाने लगी है। तो इस भाषा को गतिशीलता प्रदान करने में इस सोशल मीडिया, इस टेक्नोलॉजी, एक शब्द में पूरी की पूरी टेक्नोलॉजी का योगदान है। और इस बात को कोई नकार नहीं सकता है कि इस टेक्नोलॉजी के प्रयोग में हमारा युवा वर्ग हमसे आगे है। तो हमारे पास एक चुनाव है कि आप चाहते हैं कि आपका युवा वो हिंदी बोले जो आपने बैठका में आज से साठ साल पहले पढ़ा था, या आपका हिं-, आपका युवा अपनी हिंदी, अपनी पसंद की हिंदी बोले, लेकिन हिंदी को उससे आगे पहुंचाए जहां तक हम पहुंचा पाए थे। और मुझे लगता है युवा बिना ये कहे ये काम कर रहा है और अच्छा खासा कर रहा है। हिंदी की गतिशीलता का, हिंदी के, की, की, के रुचिपूर्ण होने का एक बहुत बड़ा कारण है अ, हिंदी सिनेमा, हिंदी सीरियल आदि आदि। और युवा उससे जुड़ा हुआ है, उसको आगे बढ़ा रहा है। आज जितना स्टेटस, चाहे वो फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टा वगैरह आप देखते हैं, जितना युवक हिंदी में लिखने लगे हैं, क्योंकि फैशनेबल है। आप, आप आज एक, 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 कोई भी एक, एक बहुत ही सेक्रेड गेम्स का एक, एक डायलॉग लीजिए, उस पर मीम बनाइए और वो फट से ऐसे चलता है, वो हिंदी में होता है। तो ये सोशल मीडिया, ये टेक्नोलॉजी और ये युवा का कॉम्बिनेशन, ये जो, ये जो जोड़ है ना, ये हिंदी के लिए मतलब, अ, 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 वही काम कर रहा है, अ, जो कोई भी जड़ी बूटी कर सकती है। बहुत बहुत जोर की ताकत दे रही है।
अभी आप देख रहे हैं चर्चा कार्यक्रम, हम बात कर रहे हैं विश्व हिंदी दिवस 2021 के बारे में, हिंदी भाषा का स्तर विश्व स्तर पर। अभी हम आते हैं स्थानीय स्तर पर और औपचारिक रूप से हिंदी के पठन और पाठन के बारे में आप लोगों को बताएंगे। बताएंगे क्या, दिखाएंगे इस वीडियो में।
औपचारिक रूप से आज मॉरिशस में हिंदी का पठन पाठन होता है। लॉन्ग माउंटेन की हिंदी प्रचारिणी सभा अपनी हिंदी कक्षा द्वारा छात्रों को उत्तमा की कक्षा तक पढ़ने का अवसर देती हैं। तो मॉरिशस की आर्य सभा तथा आर्य रविवेद प्रचारिणी सभा और अन्य संस्थाओं द्वारा सुचारू रूप से हिंदी की पढ़ाई होती है। और यहाँ यूनिवर्सिटी ऑफ मॉरिशस और महात्मा गांधी संस्थान के सहयोग से स्नातक और स्नातक उत्तर के स्तर पर हिंदी की पढ़ाई होती है। हिंदी के कई छात्र भी मॉरिशस आकर अपना शोध कार्य करते हैं। मीडिया पर हिंदी फिल्म गीतों द्वारा वातावरण हिंदीमय बन जाता है और हिंदी समाचारों से दुनिया से जुड़े रहने का मौका मिलता है। आज हिंदी न सिर्फ धर्म, साहित्य तथा शिक्षण की भाषा है, बल्कि मनोरंजन के साथ साथ संपर्कों की भाषा बन गई है। इस वैश्विक हिंदी से वसुधैव कुटुंबकम का कथन सार्थक हो रहा है।
वापस आते आप देख रहे हैं चर्चा कार्यक्रम, हम चर्चा कर रहे हैं हिंदी भाषा को लेकर। अभी गुलशन जी ने कहा कि मल्टीमीडिया मतलब टेक्नोलॉजी के स्तर पर हिंदी की गति कैसी है और नौजवानों का किस तरह का योगदान है। मैम, आपसे यह यही प्रश्न हम पूछना चाहेंगे, आपका क्या विचार है यहाँ पे?
अ, बहुत अच्छी बातें कही अभी गुलशन जी ने और जैसे कि आप कह रहे थे कि हिंदी में कुछ भी हो तो बहुत जल्दी प्रचलित हो जाता, तो उससे मेरे दिमाग में वो विज्ञापन आ रहा था, जैसे कहते हैं ना कि ये दिल मांगे मोर, तो आपको ये दिल मांगे हिंदी में बोलना है और लोग जुड़ जाते हैं उसके साथ।
हम्म।
और जहाँ तक मल्टीमीडिया की बात है, शुरुआत तो यूँ हुई कि जैसे ही कोरोना आया सब कुछ रुक गया, थम गया एकदम से, लेकिन फिर धीरे धीरे सबने इस चुनौती को स्वीकार करके इसे एक अवसर में बदलने का कोशिश किया और जिसकी सबसे बड़ी पहल जो हिंदी को बढ़ावा देने के लिए बहुत अच्छी साबित हुई वो थे हमारे ऑनलाइन मीटिंग्स जो होने लगे, वर्चुअल जिसे हम कहते हैं आभासी दुनिया, उसमें एक वैश्विक हिंदी परिवार बनाया गया है। उसमें विश्व हिंदी सचिवालय भी एक भागीदार है, बल्कि देश विश्व की बहुत सारी संस्थाएं हैं, अमेरिका से, कनाडा से, सिंगापुर से, सब जुड़े हुए हैं इस पर, इसके साथ, और सभी अपनी अपनी बातें रखते हैं, योजनाएं बनाते हैं और उस उन्हें क्रियान्वित भी कर रहे हैं। विश्व हिंदी दिवस जिन जिन देशों में मनाया गया उनके कार्यक्रम हमने इन पर देखे और अभी विश्व हिंदी सचिवालय ने जो विश्व हिंदी दिवस का कार्यक्रम किया वो फेसबुक पर लाइव आ रहा था, तो सारा संसार बैठकर उसे देख रहा है। ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है ना हिंदी के लिए, तो इससे तो हिंदी को और गति मिल रही है बिल्कुल, मतलब सब जुड़ रहे हैं, उसमें संस्थाएं भी जुड़ रही हैं और व्यक्तिगत लोग भी जुड़ रहे हैं और उम्र का कोई की कोई सीमा नहीं है, बड़े बुजुर्ग बच्चे सब इसके साथ जुड़ रहे हैं। हाँ, बच्चों से जैसे आपने बोला सोशल मीडिया पर आ गए हैं, बस एक छोटे सा छोटा सा अनुरोध करूँगी कि उन्हें हम इस और प्रेरित करें कि वो लिखें भी अपनी लिपि में, उसे रोमन में लिख के ना चलाएं। बहुत अच्छी बात है कि रोमन के ज़रिए भी पहुँच रहे हैं, पर फिर धीरे धीरे अगला कदम ये हो कि वो देवनागरी में लिपि तो लिखें, लिपि में लिखें तो और अच्छा होगा।
वैसे ये बहुत ही बड़ी बात है कि जब हम अपनी भाषा के बारे में बात करते हैं और अपनी मातृ अगर भारतीय हो तो अपनी मातृभाषा के बारे में बात करते हैं, लेकिन भाषा के प्रति अनुराग, भाषा के प्रति प्रेम तो एक तरफ है, लेकिन जीविका के लिए तीन चीज़ों का होना बहुत ही ज़रूरी है, रोटी, कपड़ा, मकान। यहाँ पे स्थानीय स्तर पर गुलशन जी मैं एक प्रश्न पूछना चाहूँगा कि हिंदी कहाँ तक अ, सफल हुई है कार्य क्षेत्र में नौजवानों को नौकरी दिलाने में?
नितेश जी, इस, इस प्रश्न का बहुत ही सीधा सा उत्तर दूंगा। दुनिया की कोई भी भाषा ऐसी नहीं है जो आपको नौकरी दिलाती है। असल में दुनिया की कोई भी ऐसी एकेडमिक डिग्री नहीं है, प्रोफेशनल डिग्री अलग बात है, जो आपको नौकरी दिलाती है। डिग्री या पढ़ाई या भाषा या कुछ भी विषय हो, वो शिक्षा के लिए है, उस शिक्षा के माध्यम से आप आगे बढ़ते हैं। लेकिन जो प्रश्न आपने पूछा वो उस, उस उसकी गहराई समझते हुए, हिंदी मॉरिशस में हमेशा से बहुत सारे लोगों के लिए रोज़गार की भाषा रही है। उस उसकी संख्या में कम ज़्यादा होना ये तो स्वाभाविक सी बात है।
एक अच्छी बात जो विश्वविद्यालय में पढ़ाने के नाते अब हम लोग नोट करते हैं कि एक ज़माने में हम लोग अपने छात्रों को जब पढ़ाते थे तो ये लगभग मान कर चलते थे कि वो हिंदी अध्यापक बनेगा।
हम्म।
आज ग्रेजुएशन ज़रूरी है और आवश्यक है कि आप किसी भी विषय में, किसी भी भाषा में, किसी भी भाषा के माध्यम से एक ग्रेजुएट हो रहे हैं, एक स्नातक हो रहे हैं, आप में वो गुण। आज की दुनिया स्किल बेस्ड एजुकेशन की बात करती है, कंटेंट बेस्ड की बात नहीं करती है। आवश्यक ये है कि आप बात करना जानें, आवश्यक ये है कि आप मैनेज करना जानें, आवश्यक ये है कि आप सही निर्णय लेना जानें, और वो सारा कुछ हम हिंदी के माध्यम से उतना ही पहुंचा रहे हैं जितना उनके यहाँ अन्य भाषाओं, अन्य विषयों के माध्यम से पहुंच रहा है। और ये देखकर बहुत अच्छा लगता है। बाकी हमारे बच्चे हिंदी अध्यापक बनते हैं, मीडिया में काम करते हैं, अन्य काम करते हैं, ये तो अपने आप में बहुत अच्छी बात है ही। लेकिन जो एक नया, जो एक परिवर्तन हो रहा है और जो बहुत अच्छा लग रहा है देखना कि हिंदी की डिग्री करने के बाद हमारे बच्चे एक तो अलग अलग फील्ड में आगे की पढ़ाई करने जा रहे हैं, लेकिन वो काम कभी कभार मैनेजमेंट का करते हैं या मार्केटिंग का करते हैं या कुछ भी करते हैं, करते उसी गुणवत्ता के साथ है जो दूसरी भाषा या दूसरे सब्जेक्ट का छात्र करता हो। तो अच्छी बात यह है कि हिंदी में वो सारा स्किल बेस्ड एजुकेशन उनको मिल रहा है जो उनको एक सफल प्रोफेशनल बना सके। नौकरी अलग बात है।
फिर भी कहते हैं कि there is still room for improvement चुनौतियां हैं।
जी। एकदम।
कौन कौन सी चुन- चुनौतियां?
बहुत बहुत सारी चुनौतियां हैं। जब आप विश्व भाषा की बात करते हैं तो चुनौतियां आपके सामने छोटी सी तो नहीं होंगी, वो भी वैश्विक होंगी। लेकिन अभी अगर हम वैश्विक धरातल पर हिंदी की चुनौतियों की बात करें तो मुझे लगता है कि हिंदी ने अपनी प्रगति का बहुत लंबा रास्ता तय किया है। लेकिन हाँ, प्रगति के हर रास्ते पर एक चीज़ आती है जिसे हम एक ग्लास सीलिंग बोलते हैं। हिंदी कहीं ना कहीं उस ग्लास सीलिंग को छूने लगी है। देखिए, मैं आपको एक दो उदाहरण देता हूँ। अभी तक हिंदी के प्रचार का ज़्यादातर भाग जो है वो प्रवासियों द्वारा हुआ है, चाहे वो उस ज़माने के प्रवासी हो, आज के प्रवासी हो। हिंदी को प्रवासियों को आ, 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 हिंदी के माइग्रेशन का महत्वपूर्ण कारण प्रवासी से हटकर अब कुछ और होने का समय आ गया है। इत, उसको अपने आप में भी अपने पैरों से आगे बढ़ना चाहिए। अंग्रेजी के लोग, अंग्रेजी बोलने वाले लोग अगर माइग्रेट नहीं करें तो क्या अंग्रेजी नहीं बढ़ेगी? बढ़ेगी। हिंदी के साथ कहीं ना कहीं वहाँ पे एक छोटी समस्या हो रही है। मॉरिशस जैसे देशों में, गिरमिटिया, हम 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 गिरमिटिया अप्रवासियों के देशों में हिंदी को संस्कृति से आगे के संपर्क की भाषा होना बहुत ज़रूरी है। आपके मीडिया में हमारे यहाँ समाचार पढ़े जाते हैं, बहुत सारे कार्यक्रम होते हैं, लेकिन बहुत सारे देशों में कहीं ना कहीं एक रुकावट सी है। हिंदी को इस इस सांस्कृतिक चर्चा से आगे की भाषा होने की ज़रूरत है। बहुत सारे देशों में हिंदी केवल हिंदी शिक्षण की भाषा है। जहाँ जहाँ भी प्रगति हो रही है, हम मॉरिशस, भारत जैसे देश आगे निकल गए हैं, लेकिन कुछ देशों में भी प्रगति का रास्ता है, काफ़ी लंबा है। उन देशों में हिंदी को हिंदी शिक्षण से आगे के शिक्षण की भाषा बनानी है। जैसे हमारे यहाँ बोल रहे हैं, आज हम लोग IT का स्किल आपको हिंदी में दे पा रहे हैं, तो वो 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 करना है। इस प्रकार से हिंदी के सामने बहुत चुनौतियां हैं, लेकिन जो समाज बदल रहा है, रितेश जी अगर आप अनुमति दें तो ये बात कहूँगा, एक समय था जब अगर आपको कंप्यूटर में टाइपिंग नहीं आती थी तो आप कंप्यूटर लिटरेट नहीं माने जाते थे। आज अपना मोबाइल उठाते हैं, एक बटन दबाते हैं, जैसे आप बिजली का बटन दबाते थे, और आप बोलते हैं हेलो ये या हेलो वो, अलग अलग कंपनियों के अलग अलग असिस्टेंट है, और वो आपको पूरा टाइप करके देता है या पूरा का पूरा निर्देश लेता है। अभी जो आप लोगों ने चर्चा की, हिंदी विश्व की कौन सी सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा है, जितनी भी हो, जो भी नंबर हो, आप सोचिए हम लोग वॉइस टेक्नोलॉजी के ज़माने में हैं और जो भाषा इतनी भारी संख्या में बोली जाती है और जिसको टाइप करने की ज़रूरत नहीं है, जिसको शायद कुछ देर में लिखने की ज़रूरत नहीं होगी, केवल बोलकर एक दूर सुदूर गांव का स्कूल न जाने वाला बिना पढ़ा लिखा आदमी भी अपने मोबाइल से हिंदी में बात करके दुनिया भर का ज्ञान अपने यहाँ पहुँचा सकता है। तो ये जो संख्या है और ये जो बोलने वाला महत्व है, ये हिंदी को बहुत दूर ले जाने वाला है आने वाले एक दो दशकों में। आप ये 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 ध्यान रखिएगा।
सुनीता जी और गुलशन जी यहाँ पे कार्यक्रम के अंत तक आ गए हैं, लेकिन यहाँ पे मैं ये उल्लेख करना, करना चाहूँगा कि सुनीता जी आप दो तीन महीने आए लगे हैं, आप आए हुए हैं यहाँ पे, तो यहाँ की हिंदी के स्तर के बारे में क्या आपने देखा?
अ, आते ही देखा हिंदी बहुत शुद्ध और व्यापक स्तर पर बोली जाती है। हमें दूरदर्शन पर समाचार देखने को मिलते हैं, रेडियो पर गाने भी आते हैं और रेडियो पर मॉरिशस के समाचार आते हैं। मतलब भारत के कार्यक्रम अगर यहाँ प्रसारित किए जा रहे हैं वो तो एक बात है कि उसमें लोगों का प्रेम झलक रहा है, लेकिन यहाँ के लोग बोलकर अपने यहाँ के स्थानीय समाचारों को दूरदर्शन और रेडियो पर दिखाते हैं। ये बहुत अच्छी बात है और आपको बहुत कानों को बहुत अच्छा लगता है, कर्णप्रिय जिसे कहते हैं ना, आपको आते ही अपनी भाषा सुनने को मिले। तो जैसा मैं अभी आपसे पहले भी कह रही थी कि मुझे मॉरिशस में आने के बाद किसी भी व्यक्ति से ऐसे नहीं लगता कि मैं किसी अजनबी से मिल रही हूँ, क्योंकि अपनी भाषा जो है वो आपको इतनी परिचित बना देती है कि आप लगते हैं कि चिर परिचित हैं लोगों से।
हम्म।
और जहाँ तक हिंदी की चुनौती की बात करें तो उसमें एक छोटी सी भूमिका, छोटी सी तो नहीं कहूँगी, लेकिन एक भूमिका अनुवाद की है कि बहुत ज़रूरत है कि अ, भारतीय भाषाओं से हिंदी के साहित्य का और हिंदी के साहित्य को अन्य भारतीय भाषाओं में भी, और इसी तरह विदेश का जो साहित्य है उसके अनुवाद को थोड़ा और बढ़ाना चाहिए। हो रहे हैं अनुवाद ने ही हमें अ, हर एक दूसरे से परिचित कराया है सारे साहित्य से विश्व के, लेकिन इसमें और गति आएगी तो हिंदी और ज़्यादा बढ़ेगी और पुष्पित पल्लवित भी होगी।
बहुत बहुत धन्यवाद गुलशन जी, बहुत बहुत धन्यवाद सुनीता जी, कार्यक्रम के अंत तक आ गए हैं।
धन्यवाद आपका, आपका धन्यवाद, आपने आमंत्रित किया और हमें अ, ये अवसर दिया कि हम आपके मॉरिशस वासियों से और बल्कि सभी से अ, परिचित हो सकें और अपनी बातें उन तक पहुंचा सकें। आपका बहुत बहुत आभार।
बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो यहाँ पे प्यारे दर्शकगण, हमारे जाने का समय भी आ गया है, लेकिन जाने से पहले ज़रूर आपको बताएंगे कि हिंदी की गति, हिंदी भाषा की गति चाहे कैसी भी हो, लेकिन आप लोगों का कर्तव्य क्या है, अपने बच्चों का कर्तव्य क्या है। अगर बच्चे लोग हिंदी नहीं पढ़ेंगे, आगे नहीं बढ़ेंगे, तो जाहिर सी बात है हिंदी की गति थोड़ी सी कम हो जाएगी। हिंदी की गति को आगे बढ़ाना है तो बच्चों को आप लोग हिंदी सिखाइएगा। हमारी ओर से नमस्ते।